नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Ranchi में रोजगार मेला कल, 10 लाख नौकरी देने का लक्ष्य। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा केंद्र सरकार के विभिन्न विभागों में वर्ष 2022-23 के दौरान कुल 10 लाख सरकारी नौकरी देने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है, जिसके तहत प्रत्येक माह देश के सभी राज्यों के विभिन्न शहरों में रोजगार मेला का आयोजन कर विभिन्न विभागों में अलग अलग पदों पर चयनित युवाओं को नियुक्ति पत्र प्रदान किया जा रहा है। रोजगार मेला के प्रथम चरण में पूरे भारत में पचहत्तर हजार युवाओं को नियुक्ति पत्र वितरित किया गया था। रोजगार मेला के द्वितीय चरण का आयोजन 22 नवंबर को देश के 45 स्थानों पर किया जा रहा है, जिसमें इकहत्तर हजार युवाओं को नियुक्ति पत्र देना है। बता दें, Ranchi में रोजगार मेला का आयोजन सेम्बो स्थित सीआरपीएफ ग्रुप केंद्र में होगा। इसका आयोजन सुबह साढ़े नौ बजे से आरंभ होगा। Ranchi में 170 प्रतिभागियों को मुख्य अतिथि जनजातीय मामलों के केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा द्वारा नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। Jharkhand में मैट्रिक इंटर की परीक्षा मार्च 2023 में। Jharkhand में मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा 2023 मार्च में होगी। इसके लिए मॉडल सेट प्रश्न पत्र तैयार करने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। संभावना जताई जा रही है कि प्रश्न पत्र 15 जनवरी तक जारी कर दिया जाएगा। मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा 2023 के परीक्षार्थियों का परीक्षा फॉर्म 30 नवंबर तक जमा होगा। वहीं विलंब शुल्क के साथ 10 दिसंबर तक फॉर्म जमा हो सकेगा। बता दें, Jharkhand में 2023 में जैक मैट्रिक व इंटरमीडिएट की परीक्षा देने वाले विद्यार्थियों के लिए परीक्षा फॉर्म जमा करने की प्रक्रिया भी शुरू है। मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा 2023 के परीक्षार्थियों का परीक्षा फॉर्म 30 नवंबर तक जमा होगा। विद्यार्थी जल्द से जल्द परीक्षा फॉर्म भर कर जमा कर दे। Jharkhand विधानसभा स्थापना दिवस पर तीन दिन तक होगा कार्यक्रम। Jharkhand विधानसभा का स्थापना दिवस 22 नवंबर को धूमधाम से मनाया जाएगा। इसकी तैयारी जोर शोर से चल रही है। राज्यपाल रमेश बैस कार्यक्रम का उद्घाटन करेंगे, जबकि सीएम हेमंत सोरेन मुख्य अतिथि होंगे। इस मौके पर सर्वश्रेष्ठ विधायक के रूप में चयनित बगोदर से माले विधायक विनोद सिंह सम्मानित भी किए जाएंगे। उत्कृष्ट कर्मियों की भी सम्मानित किया जाएगा। इस अवसर पर तीन दिनों तक कार्यक्रम होंगे। बता दें, 22 नवंबर को Jharkhand विधानसभा का स्थापना दिवस समारोह होगा। सर्वश्रेष्ठ विधायक व कर्मी सम्मानित होंगे। Jharkhand में महिलाओं का न्याय पाना कठिन। Jharkhand में विभिन्न मामलों से जुड़े आयोग आमजन की समस्या के समाधान की अहम कड़ी होते हैं, लेकिन Jharkhand में विभिन्न आयोग में कई महत्वपूर्ण पद वर्षों से रिक्त हैं। इससे विभिन्न मामलों के निष्पादन में परेशानी हो रही है। जानकारी के अनुसार राज्य महिला आयोग महिलाओं को न्याय देने में विफल रहा है। इसमें ढाई साल से पद खाली है। इधर सामान्य रूप से कार्यालयों में सूचना नहीं मिलने से लोगों को सूचना आयोग की शरण भी नहीं मिल रही है। इनमें अहम पद खाली होने से लोगों की याचिका पर सुनवाई नहीं हो रही है। लोकायुक्त का पद भी वर्षों से रिक्त है। यहाँ लोग लोक सेवकों के खिलाफ शिकायत करते थे।
वित्त आयोग का हाल भी बेहाल है। इधर राज्य सरकार आयोग में खाली पदों पर नियुक्ति को लेकर उदासीनता बनाई हुई है। Jharkhand में साइबर अपराधी रजिस्ट्री ऑफिस से निकाल रहे अंगूठे का निशान। साइबर अपराधी हर दिन ठगी का नए नए तरीके अपना रहे हैं और जालसाज अंगूठे का क्लोन बनाकर आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम से ठगी कर रहे हैं। इस संबंध में साइबर मामलों के अधिकारी ने बताया है कि साइबर अपराधी मुख्य रूप से रजिस्ट्री ऑफिस से अंगूठे का निशान लेकर उसका क्लोन बनाकर संबंधित व्यक्ति के बैंक खाते से आईपीएस के जरिए निकासी कर ले रहे हैं। इस गिरोह का सिंडिकेटेड पूरे देश में फैला हुआ है। Ranchi के एक व्यक्ति के खाते से राजस्थान से पैसे निकाल लिए गए। चूँकि इस प्रकार का साइबर अपराधी अभी पकड़ा नहीं गया है, इस कारण यह स्पष्ट नहीं हो पाया है कि वह कैसे राशि की निकासी करते हैं। Ranchi में 750 करोड़ से बनेगा डबल डेकर फ्लाईओवर। Ranchi के हरमू चौक से रातू रोड चौराहा से आगे तक डबल डेकर फ्लाईओवर बनेगा। इसके ऊपरी तल की ऊंचाई करीब 60 फीट की होगी, जबकि दोनों तल तीन तीन लेन वाले होंगे, यानी यह फ्लाईओवर कुल छः लेन का होगा। पथ निर्माण विभाग द्वारा कंसल्टेंट के रूप में नियुक्ति की गई Ranchi की कंपनी स्पर्श ने इसका डीपीआर तैयार किया है। करीब चार किलोमीटर लंबे इस फ्लाईओवर का प्राकलन लगभग 750 करोड़ रुपए का बना है। इस प्रोजेक्ट को दो साल में पूरा करने का लक्ष्य भी रखा गया है। Jharkhand का पुतरू टोल प्लाजा 22 नवंबर से होगा शुरू। Jharkhand के पूर्वी सिंहभूम जिले के घाटशिला थाना अंतर्गत गालूडीह में एनएच तैंतीस पर पुतरू टोल प्लाजा को मंगलवार 22 नवंबर सुबह आठ बजे से शुरू करने की तैयारी है। इस मार्ग से अब जमशेदपुर से घाटशिला बहरागोड़ा जाने आने वाले प्राइवेट व कमर्शियल गाड़ियों का शुल्क लगेगा। टोल प्लाजा शुरू करने को लेकर विधि व्यवस्था और सुरक्षा के लिए एनएचआई प्रशासन ने जिले के प्रशासनिक व पुलिस महकमा को पत्र भेजकर अलर्ट किया है। बता दें, पुतरू टोल प्लाजा का संचालक व राजस्व वसूली के लिए एनएचएआई प्रशासन ने agency Messrs Westwell iron and steel private limited का चयन कर लिया है। Jharkhand में बिजली संकट से बढ़ी परेशानी। Jharkhand में Ranchi, जमशेदपुर समेत कई जिलों में बिजली संकट से लोग परेशान हैं। जमशेदपुर के गैर कंपनी इलाके समेत कोल्हान में कहीं भी रहें तो इस दिनों ठंड में सरकारी बिजली के भरोसे नहीं रह पाएंगे। बता दें, सुबह साढ़े पाँच बजे से सात बजे तक लोड शेडिंग के नाम पर बिजली कट रही है। इतना ही नहीं, शेडिंग का असर सुबह दस बजे तक रोटेशन में सब डिवीजन व डिवीजनवार रह रहा है। इस कारण सुबह पानी गीगर में गर्म नहीं कर पा रहे हैं। पानी गर्म करने के लिए गैस चूल्हा व अन्य का इंतजाम करना पड़ रहा है।
मुंडारी भाषा में भगवान राम की गाथा पढ़ सकेंगे वनवासी। Jharkhand के वनवासियों से भगवान राम का पुराना नाता रहा है। सिमडेगा के राम रेखा धाम से लेकर हजारीबाग, चतरा, बोकारो के विभिन्न स्थलों में राम, सीता और लक्ष्मण के वनवास काल के दौरान की निशानियाँ और कहानियाँ बिखरी पड़ी है। बहुत शीघ्र यहाँ के आदिवासी अब अपनी भाषा में अपने आराध्य भगवान राम की गाथा पढ़ पाएंगे। बता दें, खूंटी के रहने वाले पैंसठ वर्षीय छत्रपाल सिंह मुंडा Jharkhand के मुंडाओं के बीच बोली जाने वाली मुंडारी भाषा में रामचरितमानस का अनुवाद कर रहे हैं। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के उप निदेशक पद से सेवानिवृत्त छत्रपाल सिंह पिछले डेढ़ वर्षों से इस काम में जुटे हैं। अभी तक वह तीन सौ तिरपन पन्ने का बाल कांड पूरा कर चुके हैं, जबकि तेज गति से आगे का काम पूरा करने में जुटे हुए हैं। सराय ठेला का दरोगा छह हजार रुपया रिश्वत लेते गिरफ्तार। एंटी करप्शन ब्यूरो की टीम ने दिन करीब ग्यारह बजे सराय ठेला थाना के एक दरोगा को छह हजार रुपये रिश्वत लेते रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया है। दरोगा राजेंद्र उरांव केस डायरी लिखने के एवज में यह रुपए की मांग किए थे। भुक्तभोगी ने इसकी शिकायत एसीबी से की थी। मामले के सत्यापन के बाद एसीबी ने जाल बिछाकर आरोपित दरोगा को रंगों हाथ दबोच लिया है। जानकारी के अनुसार यह मामला करीब पाँच साल पुराना था। वर्ष 2017 के इस मामले में केस डायरी लिखने के लिए आरोपित दरोगा राजेंद्र उरांव सरायठेला थाना क्षेत्र में रहने वाले प्रदीप पांडे से छह हजार रुपये रिश्वत की मांग किए थे। चतरा में हाथियों के आतंक से दहशत में ग्रामीण। चतरा जिले के इटखोरी प्रखंड के कई गांवों के ग्रामीण रविवार की रात जंगली हाथियों के झुंड की वजह से दहशत में रहे हैं। अधिकांश ग्रामीणों ने रात भर जग कर गुजारी है। हाथियों का झुंड जब चौपारण जंगल की ओर प्रवेश कर गया तब जाकर ग्रामीणों ने राहत की सांस ली है। मालूम हो कि करीब एक दर्जन जंगली हाथियों का झुंड गिद्धौर जंगल के रास्ते इटखोरी प्रखंड में प्रवेश किया था। हाथियों के झुंड को सबसे पहले मां भद्रकाली मंदिर के पश्चिम दिशा में स्थित पुल पर देखा गया। इसके बाद हाथियों का झुंड धुना सिलाट गांव होते हुए कोनी गांव के करीब पहुंच गया। हाथियों के झुंड को देखकर ग्रामीण काफी भयभीत हो गए, लेकिन गांव के कुछ लोगों ने हिम्मत जुटाकर धीरे धीरे हाथियों के झुंड को जंगल का रास्ता दिखा दिया। Jharkhand में बीजेपी का आंदोलन शुरू। Jharkhand बीजेपी सोमवार 21 नवंबर से जिला स्तरीय आक्रोश प्रदर्शन की शुरुआत Ranchi से कर रही है, जिसका समापन 25 नवंबर को dumka जिला मुख्यालय पर प्रदर्शन से होगा। इसी को लेकर रविवार को पार्टी के प्रदेश कार्यालय में संवाददाता सम्मेलन कर भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने जानकारी दी है। पार्टी का ये आंदोलन राज्य के सभी जिला मुख्यालयों में नजर आने वाला है। Hemant सरकार के खिलाफ भाजपा जन आक्रोश रैली निकालकर खूंटी समाहरणालय का घेराव करेगी। वहीं जिला अध्यक्ष के नेतृत्व में सैकड़ों की संख्या में कार्यकर्ताओं का जुटान होगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.